So Infosys announces interim dividend 2020। और हाल ही में ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर बने ऋषि सुनक, उनकी जो वाइफ हैं अक्षता मूर्ति, उनको भी डिविडेंड मिलेगा। इंडियन आईटी कंपनी इंफोसिस जो है उसके को फाउंडर हैं नारायण मूर्ति, वो अक्षता के पापा हैं। इंफोसिस में अक्षता मूर्ति का अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट है। इंफोसिस फाइनेंशियल ईयर 2022-23 के लिए अपने शेयर होल्डर्स को हर शेयर पर 16.50 रुपीस का इंटरिम डिविडेंड दे रही है। कंपनी ने इंटरिम डिविडेंड की रिकॉर्ड डेट 28 अक्टूबर 2022 फिक्स की है। जिन इन्वेस्टर्स के पास रिकॉर्ड डेट को इंफोसिस के शेयर होंगे उन्हें ये डिविडेंड मिलेगा। अगर अक्षता की बात करें तो उनके पास कंपनी के तीन करोड़ से ज्यादा शेयर्स हैं। 16.50 रुपी पर इक्विटी शेयर के इंटरिम प्रॉफिट के अनुसार उन्हें तकरीबन चौंसठ करोड़ यानी 65 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट मिलेगा। जिन इन्वेस्टर्स के पास 28 अक्टूबर तक इंफोसिस के शेयर्स हैं वो पर शेयर 16.50 रुपी के भुगतान के लिए पात्र होंगे। पिछले पांच सालों में इंफोसिस के शेयर 225% चढ़ गए हैं। कंपनी के शेयर 3 नवंबर 2017 को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर 463.33 रुपये के स्तर पर थे। कंपनी के शेयर 28 अक्टूबर 2022 को बीएसई में 1509.40 रुपये के स्तर पर बंद हुए हैं। अब तक इंफोसिस के शेयरों ने एक लाख अट्ठावन हजार परसेंट से ज्यादा का रिटर्न दिया है। कंपनी के शेयर 22 मार्च 1996 को सिर्फ 96 पैसे के स्तर पर थे। इस साल अब तक इंफोसिस के शेयरों में करीब 21% की गिरावट आई है। सो ऋषि सुनक और अक्षता मूर्ति जो हैं कहीं ना कहीं वो अपने नेटवर्थ को लेकर भी चर्चाओं में रहे हैं। आपका क्या कहना है आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तमाम छोटी बड़ी अपडेट्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।